हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम The fun they had का फुल समरी करेंगे। हम जो कहानी पढ़ेंगे वह भविष्य में निर्धारित है, जब किताबें और स्कूल, जैसा कि हम अब जानते हैं, शायद मौजूद नहीं होंगे, फिर बच्चे कैसे पढ़ेंगे? क्या आपने कभी टेलीविज़न या कंप्यूटर स्क्रीन पर शब्दों को पढ़ा है? क्या आप ऐसे समय की कल्पना कर सकते हैं जब सारी किताबें कंप्यूटर पर होंगी और कागज़ पर किताबें नहीं छपेंगी? क्या आप ऐसी किताबें बेहतर समझेंगे? इस कहानी का संबंध टॉमी नामक एक लड़का और मार्गी नाम की एक लड़की से है। उन्हें भूतकाल के विद्यालय के विषय में कोई जानकारी प्राप्त होती है। सत्रह मई इक्कीस सौ सत्तावन को टॉमी, जो कि तेरह वर्ष का एक लड़का है, अटारी में रखी एक वास्तविक पुस्तक पाता है जो कि कागज़ पर मुद्रित है। टॉमी और मार्गी दोनों इस पुस्तक को ध्यान से देखते हैं। वस्तुतः यह पुस्तक पुरानी है और इसके पन्ने पीले और झुर्रीदार हैं। वर्ष इक्कीस सौ सत्तावन में इस तरह की किताबों का कोई अस्तित्व नहीं होगा। उस दौरान टीवी के पटल पर शब्द दौड़ते नजर आएंगे। इस प्रकार के टीवी में करोड़ से भी अधिक किताबें समाहित होंगी। यही कारण है कि टॉमी ये समझता है कि वे पुराने स्कूलों से ज़्यादा बेहतर है। वह कहता है कि इस पुस्तक की विषय वस्तु विद्यालय है, परंतु मार्गी विद्यालय से घृणा करती है और उसे लगता है कि कोई उसके बारे में क्यों लिखे। यांत्रिक शिक्षक से भूगोल का अध्ययन करने में उसे समस्या है। यह काले रंग का तथा आकार में बड़ा है और इस पर एक पटल भी है। अपने घर के विशिष्ट कमरे में यह छात्रों को पढ़ाता है, उन्हें अभ्यास के लिए प्रश्नों को देता है और उनसे प्रश्न भी पूछता है। वह काम उसके घर में एक विशेष कमरे से करता है। बिना समय लिए यह अंकों की गणना भी कर सकता है। मार्गी उन छिद्रों से घृणा करती है जहां उसे जांच परीक्षा प्रश्न पत्र और गृह कार्य को डालना पड़ता है। एक बार इस यांत्रिक शिक्षक का भूगोल से संबंधित भाग अत्यधिक गतिमान था, जिसके कारण उसे पहले से कम अच्छे अंक प्राप्त हुए। एक घंटे के बाद काउंटी इंस्पेक्टर ने इसे ठीक कर दिया था।
उसे उम्मीद थी कि टॉमी की तरह उसके यांत्रिक शिक्षक भी लंबे समय के लिए ले जाया जाएगा। उसका इतिहास से संबंधित भाग पूर्ण रूप से खाली हो गया था। टॉमी कहता है कि जो पुस्तक उसे मिली है उसका संबंध उसके विद्यालय से नहीं है, वस्तुतः इसका संबंध सदियों पुराने विद्यालय से है। वह महसूस करता है कि भूतकाल में मनुष्य शिक्षक के रूप में लड़कों और लड़कियों को पढ़ाते थे, उन्हें गृह कार्य देते थे और उनसे प्रश्न भी पूछते थे। उनका विशिष्ट भवन था और सभी बच्चे विद्यालय जाते थे। वे सभी समान पाठ पढ़ते थे। सर्वप्रथम मार्गी को यह समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे कोई असली व्यक्ति शिक्षक हो सकता है। न ही वह यह समझ सकती थी कि किस प्रकार सभी छात्रों को एक ही समान पाठ पढ़ाया जाता था। उसकी माता के अनुसार शिक्षा हमेशा अनिवार्यतः बच्चों के मस्तिष्क के अनुकूल होनी चाहिए, लेकिन उसके विचार में वे पुराने विद्यालय हास्यास्पद थे और वह इसके संबंध में और अधिक अध्ययन करना चाहती है। अब मार्गी और टॉमी के लिए विद्यालय जाने का वक्त हो चला है। मार्गी अपने घर में बनी कक्षा में प्रवेश करती है। यहाँ यांत्रिक शिक्षक खड़ा है। वह पहले से इंतजार कर रहा है क्योंकि पाठों का अध्ययन निश्चित समय पर किया जाता है। वह पुराने विद्यालयों के बारे में सोचती है कि उनमें बच्चों का कितना बच्चों को कितना आनंद आता होगा। तो दोस्तों, The fun they had का फुल समरी कंप्लीट हुआ। दोस्तों, हम आपको क्लास 6 से लेकर क्लास टेंथ के इंग्लिश के सभी चैप्टर्स का summary, question answer, MCQ, additional question answer कराएंगे। आप दूसरे चैप्टर्स का भी समरी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।